नमस्कार मित्रों मैं अश्रूंत तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कनेडा और भारत जैसे देश की बीच जो गतिरोद की स्थिती बनी हुई है इसके पीछे गदी मैं देखूं तो कनेडा की ही गलती है मैं ही नहीं तमाम अंतराश्टी मंचों से जिसकार से कई देश कह रहे हैं आप सोचिए क्या हमें पाकिस्तान में जिस प्रकार से महा आतंगवादी फल फूल रहे हैं जिस प्रकार से पाकिस्तान आर्मी पाकिस्तान गवर्मेंट महां के आतंगवादियों को अलगावादियों को पूर्शन देने का काम कर रही है उसके बाद नहीं लोग के माध कि यह बात पूरी दुनिया जानती है कि उसी प्रकार से उसी रास्ते पर आपका चल पड़ा है क्यानडा जैशा देश मैं आपको बता दू जस्टिन प्रूडों को कई बार कई बार जो है यह संदेश दिया गया भारत जैसे देश की तरफ शे कि आपके सरजमी पर हमारे ही देश के कुछ भागे हुए भगवड़े अतनवादी ठीक आपके देश से गलत मैसेज प्रचारिक कर रहे हैं किस पिकार से हमारे देश को अलगावाद की तरफ ले जा रहे हैं हमारे ही देश के एक अभीन rather अंग को भाग को जिसका नम पंजाब हो इसकुका राजिन में तबदिल करने का प्रयास कर रहे हैं अलगावादी मान सिक्ता से पोसित कर रहे हैं अभी आूपने देखा होगा तीन-चार किस प्रकार से अस्तिर कर दिया था कि बाद में जाके किन सरकार हस्तच्छेप करती है इस मस्वीदे को एक उंदा लेवल पर ले जाकर आज देखिए सारा पंजाब सांद कर दिया गया या आपने देखा होगा कि कई सारे ऐसे लोग हैं जब उनकी संहिंता पूरितन से जाहिल हो जाती है तो वो फिर बात में बताते हैं कि हमें कची कई पीसे मिले थैं हमें ऊपर ऑसे िरदेश मिला है उपर से निर्देश का मतलब ही है कि कनाडा से सूचिए हरदीप सी निर्दजर एक ऐसा व्यक्ति जो 2008 में भारत जैसे देश में भगवड़ा घूशित होता है अमाम तरह के मुकदमें उसको पर ला दे जाते हैं और जिनमें उसकी वास्तविक समलिक्तिता पाई जाती है उसके बाद जमानत पर बहार आता है नकली या कहें फेक पासपोर्ट और दीजा बनाके हमारा देश शोड़कर कनाडा चला जाता है मतलब इतनी आसानी से आपके द लिए या हमारे देश का भागा हुआ थंकी है उसके बाद भी आप कोई कदम नहीं उठाते हैं और बार बार वह जो धंकी देता है भारत जैसे देश को हम यह कर देंगे वहां के निताओं को वह कर देंगे जो खालिस्तान वीचार धराओं में बादक का काम करेंगे हम उनक कैनाडा के अंदर जितने भी हिंदू हैं वो कैनाडा छोड़कर चले जाएं अनलताय को को मारेंगे यहां तक ही आपने अमबैसी वालिन जब्बिंसी में जो लोग काम करते हैं राजदूतों को आपने निसाना बनाने का प्यास किया हमारा हमारे राश्टी द्वस्पा आपने कई सारेवार किये इतना सब कुछ होने की बाद भी वहां की सरकार आपको प्रोटेक्ट कर रही है और जब किसी दूसरी हिंसा में आपकी संगलिपता पाई जाते हैं उस प्रक्रम में आप मारे जाते हैं तो वहां के जो प्रदान मंतरीएं को मिरची लगती जस्टी करवाने के बाद उन्हें बकाइदे प्रायोजित करके उनको बास गया है और यह किसी भी देस्द के लिए इस प्रकार की हत्या उसके नागरी की तरह की बहुत ही जिंदन्नी है और उस पे भारत को एक मैसेज देना पड़ेगा ये करना पड़ेगा वो करना पड़ेगा तमाम तनक्य धंकी दे देते हैं पर आज का जो भारत है दोस्तों वह बहुत आगे निकल चुका है मैं आपको कह दूँ हमारे देश के सश्वी पिधान मंतरी मोधी जी देखा जाए तो जो विदेश में उनकी कुट नितिक सहली है जो डिप्लो मेंसी जो पॉलिसी और बहुती प्रभावसाली तरीके से करते हैं यही कारण है कि उन्होंने तुडंत बिना कुछ सोजे समझें कागी भाईया अज थाई काल तक कनाड़ा से कोई भी भ्यक्ति भारत नहीं आसा इसके पीछे भी बहुत बला कारण है कम सकम अब तो पता चलेगा ने अब किसके माध्यम से तुम यहां पर हत्या करा होगे तुड़ा मैसेज भी जाए और अमेरिका जैसा देश जो उसका रविया है ने जीदर की तरह है और उससे सपोर्ट कर रहा है जो कैनाड़ा की जो गुप्तिचर से माएं जो भी भाग रहें जिस प्रकार से पूश्टी कर रहें उसमें कुछ नकुछ संगलिपता तो है भार भारत जैसा देश को कैनाड़ा के लोगों को शाथ जो ओफिशियल लोग हैं उफिसर उनके साथ सयोग करना चाहिए और इस घटना की जाच करनी चाहिए कि अवास्तों में उनकी हट्या जो है भारती स्पाई जंसी ने किया है उनकी एजंट ने किया है तो मैं आप से फिर चीज़ बता दूँ भारत जैसा देश अब इतना ससक्त और मजबूत हो चुका है कि अपने में खुद लेगा बहुत अंतराश्टी सभाएं बनी हुई हैं अंतराश्टी संग बना हुआ है कि एक देश दूसरे देश उपर हमला नहीं करेगा उसका उत्पिल नहीं करेगा यदि करेगा तो उसको अमने स्तानबूत कर देंगे बहाँ साइबनार को क्या है नाटो कितना बड़ा ऑर्गनाइजेशन है आज उसने क्या किया रस्या जैसा देश जिसमें धंकी दिया युक्रियन जैसे देश को यदि आप नाटो का सदश्ता गरहन करेंगे तो हम आपक कुछ देश का दमकियों से मत डरा करो यदि रूस तुमारे उपर कोई भी चाल चलेगा हम उसको खुद सामने से टकड़ेंगे अगले ही सुगा वह अटाइक करता है और पिछले डेड़ साल से ज्यादा समय हो गया और आप देख रहे हैं गतिरोद और युद्ध की स्थित याद भी उसी तरह बनी हुई है उक्रेन पूरी थे में से खतम हो चुका है फिर भी चोरी छुपे लिच्छे के दरवासे से कुछ कश्मी देश कुछ यूरोप के देश उसे अर्थिक और सेन रूप से मदद पहुचा रहे हैं फिर इक उनकी स्थिति देनी है कोई भी पेट में ले लेगा ने जो लड़ रहा जो कीचड में है जो युद्ध की स्थिति में है जो खुला चैलेंज दे रहा है किसी भी राष्ट को वह आप से नहीं डरेगा वही कारण है सोचिए उत्तर कोरिया का जो किम जौं सासा के कनड़ा के राष्टपती से जाके मिलता है और दोनों में सेंड ब्यापार होता है सारे देश कहरे था नहीं इनको ये कर दिया जाएगा प्रतिबन लगा दिया जाएगा किसी उन्हें कुछ नहीं उखाड़ पाया तो इसलिए भारत जिसे देश को भी दरने की आप सकता नहीं यह लगबस है इसे ही ठूकेंगे बोले प्रतिशन है उतना तो हमारे गाओं की है एक जिले की है इसलिए तो आज के लिए इतना ही नमस्काल जैहिए दने बादे